सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 28 अप्रैल 2022, वार है गुरुवार, समय हुआ है शाम की साढ़े छः। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की दो सबसे बड़ी मंडियों की, इंदौर की चौइत्रा और शाजापुर मंडी की। दोनों मंडियों की आलू प्याज लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आमदनी, कितनी आवक देखने को मिली है, वहीं इन तीनों जिनसों का दोनों मंडियों में क्या रेट निकल कर आया है, इन दोनों विषयों में हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ केंद्रीय मंत्री ने कुछ कहा है, उसके विषय में भी हम जानकारी आपको देंगे। तो इन तीनों विषय में इस वीडियो में चर्चा होगी। किसान मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से आपको इंदौर की चौइत्रा मंडी की, वहीं शाजापुर मंडी की संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी आपके छोटे भाई अजय सिंह के द्वारा दी जा रही है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो हमारे और भी अन्नदाताओं तक इस जानकारी को शेयर कर दीजिएगा। शेयर करना आपका कर्तव्य बनता है, क्योंकि जितना ज़्यादा सदस्य होंगे हमारे, जितनी ज़्यादा हमारी फैमिली बड़ी होगी, उतना ही ज़्यादा हम आपके लिए और मेहनत करेंगे और जहां से जानकारी निकलेगी वहां से जानकारी निकाल के आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से पहुंचाते रहेंगे। इसलिए आपको शेयर करना जरूरी है। वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो जो यूट्यूब पे बिल्कुल एक्टिव जो किसान हैं और जो यूट्यूब चलाते हैं, देखते हैं, पढ़े लिखे हैं, वही देख पाएंगे। बाकी बहुत सारे ऐसे किसान हैं कि जो व्हाट्सअप चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं, उनको यूट्यूब से कोई मतलब नहीं है। तो उन उनके लिए तो जो जितने भी ग्रुप रहते हैं आपके, जैसे कि मेरा किसी किसान भाई ने मेरा अभी ये वीडियो ये वीडियो देख रहे होंगे, मैं वीडियो डाल रहा हूँ, उसके दस मिनट पंद्रह मिनट बाद वो वीडियो देखेंगे। उनको देखते ही उस वीडियो को वहाँ से उठा के अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डाल देना चाहिए। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि सभी को जानकारी का पता चलेगा। जैसे आपके व्हाट्सएप ग्रुप में 200 लोग हैं, उसमें से कम से कम मुझे 10 से 15-20 लोग जो किसान भाई है सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, चैनल के आ, सदस्य बनेंगे और पारिवारिक फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे वो। तो ये मेरा कहने का आपसे इतना सा मतलब है कि जो चैनल है ये इसे आप आगे बढ़ाएं तो आपको और भी अनेकों फायदे मिलने वाले हैं। एक चीज़ और बताना चाहता था, अगर कोई भाई, मेरे किसान भाई अगर हमारे इस जानकारी से खुश हैं और जितने भी मेरे भाई हैं और जो ठीक ठाक हैं घर से, और वो कुछ अगर उनको ऐसा लगता है कि हमारा जो द्वारा जो जानकारी दी जा रही है वो बहुत अच्छी जानकारी है, तो इस वीडियो को कम से कम वो 10 से 20 ग्रुप में भेजें। मतलब मेरा कहने का इंटेंशन थोड़ा सा अलग तरीके से मैं बता रहा हूँ, यानी कि जिसके पास बैलेंस ज़्यादा हो वो शेयर कर सकता है, जिसके पास बैलेंस बहुत कम हो, वन जी बी है, तो वो क्या है, वो मेरे किसान भाई बिल्कुल वीडियो को देख लेंगे स्किप कर करके और सिंपल जो बात है वो समझ लेंगे और हट जाएंगे। तो वो जो भाई हैं उनको मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप इसको शेयर करें, क्योंकि बेचारे वो अपना वीडियो देख लेते हैं, लाइक कर देते हैं, वही बहुत है यार, उनके लिए तो वही बहुत है। लेकिन जो किसान भाई बड़े हैं, अच्छी फैमिली से हैं, उनसे मेरा निवेदन है कि आप जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को हमारे जितना ज़्यादा हो सके जितना ज़्यादा हो सके इसको फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करके लाल कलर की घंटी का बटन दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि जो हमारे आने वाले वीडियो उनके नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले आ, मेरे एक और किसान भाई ने आज मुझे मुझे फोर्टी रुपीज़ का जो है सुपर चैट किया है, सुपर थैंक्स किया है। तो सुपर थैंक्स का उनका थैंक्स बोलने का मतलब सीधा सा फंडा ये है कि बहुत सारे मुझे थैंक्स कमेंट करते हैं और बहुत सारे पैसे देके थैंक्स पहुंचाते हैं। यानी कि आप जितने भी मेरे किसान भाई हैं मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यूट्यूब ने एक ऑप्शन दिया है सुपर थैंक्स का, उसमें अगर उसको आप क्लिक करेंगे तो उसमें आपको चालीस रुपये और सौ रुपये, दो सौ रुपये, एक हज़ार रुपये, चार ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आप जो सा ऑप्शंस चूज़ करेंगे उस ऑप्शंस को चूज़ करके आप हमें सुपर थैंक्स भेज सकते हैं। अगर आप सुपर थैंक्स जो भी व्यक्ति भेजेगा आ, उसका मैं दिल से धन्यवाद पहले से एडवांस में करूंगा और उसका नाम लिया जाएगा उस भाई का, ठीक है। तो अभी अभी मुझे एक सुपर थैंक्स जिस भाई ने भेजा है उनका मैं, मैं नाम ले रहा हूं आपसे। आ, उनका नाम है उज्जवल। उज्जवल ने मुझे उज्जवल एस लिखा हुआ है, उज्जवल एस जी ने मुझे फोर्टी रुपीज़ का जो है सुपर थैंक्स भेजा है। कल भी किसी ने भेजा था लेकिन उनका नाम मैं पता नहीं कर पाया। मैं जानकारी निकाल के कल वाले वीडियो में उनका नाम आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो शुरू कर लेते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात कर लेते हैं केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी की। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह जी तोमर, कितने गुना बढ़ा दी हमारे किसानों की आय आपने? दस गुना। समझाएंगे जरा हमें आप। जो भी इस वीडियो को देख रहा है, मेरे जितने भी किसान भाई है, कान खोल के सुनो इस वीडियो को। बड़े बड़े दिग्गज नेताओं के बीच में उठा के फेंक देना इस वीडियो को, ताकि उन्हें पता चल सके कि कितने कटु सत्य हम बोलते हैं। किसान, मैं किसान हूँ, यूट्यूबर नहीं हूँ। मेरे को यूट्यूबर लेना भी मत आप, मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, किसान हूँ। ये पार्ट टाइम जॉब है लेकिन इसको फुल टाइम करना पड़ेगा, तभी सभी लोगों का दिल जीत सकेंगे। और मेहनत तो कर ही रहे हैं लेकिन फुल टाइम करना पड़ेगा। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह जी तोमर से निवेदन है मेरा, झूठ बोलना बंद कर दीजिए। दस गुना किसानों की आय हो गई है, किसानों के पास दो रुपये नहीं मिल रहे, दो रुपये। किसानों के घर में झांकिए आप, का कौन सा जीवन जी रहे हैं आप। आपके पास ऐशो आराम है, आप भी किसान थे पहले, लेकिन सरकार में आने के बाद आपके पास अब ऐशो आराम है, आपके पास ज़मीन जायदाद है, आपके पास पैसा कौड़ी है, आप पैसे वाले हो, हेलीकॉप्टर में घूमते हो, आपको किस बात की कमी है? केंद्रीय मंत्री हो, कृषि केंद्रीय मंत्री हो, जिस दिन से आप बैठे हो उस दिन से दो रुपये का किसानों का फायदा नहीं हुआ। ये मैं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कह रहा हूँ आपको। प्रबल प्रताप सिंह जी, देवेंद्र प्रताप सिंह जी आपके दो बालक हैं, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह जी तोमर साहब। और जो दोनों दोनों जो बालक हैं आपके, उन दोनों को मैं बिल्कुल बहुत मेरे बड़े भाइयों जैसा मानता हूं और दिल से उन्हें प्रेम करता हूं। लेकिन ये बात गलत कही है आपने, आज ट्वीट किया शायद आपने आ, कि किसानों की आय दस गुना हो गई है, दो गुना नहीं, डबल नहीं। अरे मैं यूँ बता रहा हूँ आपसे कि डबल भी छोड़िए, दस गुना भी छोड़िए, डेढ़ गुना ही कर दीजिए मेरे केंद्रीय मंत्री जी। आप बताइए मुझे कैसे हो गई डबल आय हमारी, पहले आप ये बताइए किस माध्यम से हुई हमारी डबल आय।
मुझे लगता है कि आपने पंद्रह रुपये गेहूं पे बढ़ा दिए, हो सकता है उस कारण से डबल डबल आय हो गई हो हमारी। हो सकता है कि कांग्रेस के राज में हमने अस्सी रुपये किलो प्याज बेचे और आपके राज में आठ रुपये का कान, किलो प्याज कांदा कांदा आठ रुपये किलो कांदा बेच रहे हैं हम, तो हो सकता है कि इस कारण से आपने डबल आय कर दी हो हमारी। या हो सकता है फिर हम कांग्रेस के राज में पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार और तीस हज़ार रुपये कुंटल हमने गार्लिक लहसुन को बेचा है, सप्लाई किया है। वहीं आपके राज में दस रुपये प्रति कट्टे के हिसाब से हम लहसुन का मार्केट में सेल कर रहे हैं। इसको आप डबल, इसको आप दस गुना आय बोलेंगे किसानों की क्या? आप बताइए, इसको आप दस गुना आय बोलेंगे किसानों की क्या? आपने जो बोरी डीएपी की बोरी आज से चौदह पंद्रह साल पहले, मैं ज़्यादा अभी वाली बात नहीं करूंगा, चौदह पंद्रह साल पहले जो पाँच सौ रुपये की बोरी आती थी डीएपी की, बारह बत्तीस सोलह की, उसको आपने सत्रह सौ साढ़े सत्रह सौ पे लाके फेंक दिया है। जो पेट्रोल आज से पंद्रह साल पहले चालीस रुपये पचास रुपये का मिलता था, चालीस रुपये का, सॉरी आज से सत्रह साल पहले तीस रुपये का पेट्रोल मिलता था, आज आपको उसने एक सौ बीस पे ला के मेल दिया आपने आज। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि ये आपके आपने पेट्रोल इतना महंगा किया। कांग्रेस के राज में भी जो पेट्रोल का रेट है वो अस्सी साठ साठ सत्तर अस्सी पे पहुँच गया था, ठीक है। लेकिन बाबा रामदेव जी को ले लीजिए, उन्होंने तो बोला था कि पैंतीस का पेट्रोल चाहिए, अस्सी का जो पेट्रोल पैंतीस का चाहिए वो वोट दें, और जिस जिनको अस्सी का चाहिए वो कांग्रेस को वोट करें। तो इस बार मैं कांग्रेस को वोट करूंगा, दिल से बता रहा हूं मैं आपको, कांग्रेस को ही वोट करूंगा। और मैं जितने भी मेरे किसान भाई है, सबसे मेरा निवेदन है कि सब के सब कांग्रेस को वोट दें, हिंदुत्व के एजेंडे में ना आए। मैं भाजपा ही हूँ और जाति से मैं राजपूत हूँ, और इस, इसीलिए इतनी दबंगता है, दिल में इतना निडर हूँ मैं कि मैं किसी नेता वेता से नहीं डरता हूँ। बड़े बड़े नेता जो हैं वो उनसे मेरी यारी दोस्ती है। और ये मैं हंड्रेड परसेंट आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, केंद्रीय मंत्री जी की ये बहुत गलत बोली है आपने कि दस गुना किसानों की आय हो चुकी है। सफ़ेद झूठ नहीं है बिल्कुल, इसमें झूठ इतना हैवी हो गया है, ये इतना मक्खन लगा के झूठ बोला है आपने। इस, इसके बारे में क्या बोलूँ यार, मैं क्या बोलूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सो, सोच समझ के तो बोला करें थोड़ा सा। दस गुना आय हो गई, हद कर दिया आपने। आप समझ में क्यों नहीं आता आपको कि पिछले साल सोयाबीन खराब हुआ, लोगों को जिसका दस बीघे ज़मीन है उसको एक कुंटल सोयाबीन दो कुंटल सोयाबीन हुआ, आपने क्या दिया? बीस हज़ार रुपये। क्या होगा उसमें मुझे बताइए आप, क्या होगा? और आपने भी तो दिया ही नहीं है, वो तो बीमा कंपनी ने दिया है बीस बीस हज़ार रुपये, उस पर भी आपने कुछ आ, उस उसको भी कुछ बोला नहीं, बीमा कंपनी को भी आपने कुछ नहीं बोला, उस, उसको नियम बताने चाहिए थे, कानून कायदे बताने चाहिए थे, किस हिसाब से दे रहे हो आप? इतना तो हमसे लूटा है आपने। जब बीमा होता है ना तो इतना तो लूट लेती है एक बीमा कंपनी हमसे, फिर दिया कितना उन्होंने? डबल भी नहीं दिया यार, दस बारह हज़ार लेती, दस बारह बीघे का, इतना तो आपने वापस ले लिया, रिटर्न ले लिया, इससे इतना इससे डबल दिया आपने, क्या दिया?
जितना हमारा सोयाबीन होता है उतना दिया क्या आपने? अभी इस साल देखिए आप, इस साल प्याज का जो प्रोडक्शन है वो 40 परसेंट से 50 परसेंट निकल के आ रहा है। सबसे ज़्यादा मात्रा में नेफिड प्याज में गोल्टियाँ मिलेगी आपको मंडी में इस साल, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ आपको मैं, सिर्फ गोल्टियाँ और बिल्कुल सड़े हुए प्याज मिलेंगे इस साल आपको ज़्यादा मात्रा में। शाजापुर ज़िले का और इंदौर उज्जैन ज़िले का हाल मैं आपको बता रहा हूँ। कुछ लोगों के, कुछ किसान भाइयों के किस्मत प्रबल थे और अच्छे थे, उन लोगों की फसल अच्छी भी हुई है। ऐसा नहीं है कि सभी की फसल एक सार है और एक जैसी है। जिन भाइयों के किस्मत अच्छे थे, जोरदार किस्मत थे, उनका अच्छा फ़ायदा हुआ। और बहुत सारे मेरे ऐसे किसान हैं यूट्यूब पर जिनको मैंने बोला था कि गार्लिक का जो रेट है वो बहुत अच्छा मिला है, इसको निकाल दीजिए, निकाल दीजिए, निकाल दीजिए। पच्चीस बार बोला था मैंने कहा हल्की फुल्की जितनी भी क्वालिटी के लहसुन है, दो तीन क्वालिटी की सब निकाल दीजिए आप, सिर्फ बोल्ड माल रखिए तो भाव आए तो बेच दीजिएगा, नहीं आए तो आ, इतना तो मिल ही जाएगा उसका जो अभी चल रहा है। नहीं निकाला किसी भी किसान भाई ने, नहीं निकाला। अभी कमेंट कर रहे थे मेरे भैया कि यार लहसुन का क्या करें, महेंद्र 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 ठाकुर जी, मेरा निवेदन है महेंद्र भैया आपसे अभी भी निवेदन है कि आप लहसुन जो है ख़राब क्वालिटी की लहसुन जितनी भी हो सब निकाल दें और जो बोल्ड माल है उससे संभाल के रखें, उसका रेट आपको मिल सकता है। जून आ, आ, मई के महीने में तो आपको रेट नहीं मिलेगा, लेकिन जून के महीने में रेट आपको हंड्रेड परसेंट मिल सकता है। आ, मुझे ऐसा लगता है कि आपको रेट मिल सकता है जून के महीने में। वहीं राखी के लगभग भी आपको रेट मिलेगा गार्लिक का, लहसुन का। वहीं बीज के टाइम पे भी अच्छा रेट आपको मिल सकता है। ये तीन मैंने आपको समय बताया इन तीन समय में, और मेरे सभी किसान भाइयों को बता रहा हूँ मैं ये बात। तो बहुत सारी बातें हो गई है इधर उधर की, आ, लेकिन मैंने सब काम की बातें आपसे की है। और केंद्रीय मंत्री जी आपसे बहुत नाराज़ चल रहे हैं हम, भाजपा भाजपा के ही लोग नाराज़ चल रहे हैं आपसे। कांग्रेस तो बेचारा अलग ही बैठा है, वो तो कांग्रेस को तो सूद ही नहीं है, जबकि उसको कांग्रेस को सूद लेनी चाहिए। कांग्रेस को विपक्ष में बैठा है तो विपक्ष सामना करना चाहिए सरकार का और सरकार के खिलाफ बैठना चाहिए, धरना देना चाहिए। हैं मेरे किसान भाइयों को धरना देना चाहिए। आठ रुपये किलो में प्याज बेच के आ रहे हैं और पैसे लेके खुश होके घर आ रहे हैं। अरे क्या बात कर दिया आपने, तारीफ करनी पड़ेगी आपके किसान भाइयों। बहुत मौन हो आप, बहुत मौन हो। जिसमें मध्य प्रदेश के जो किसान है ना, वो तो इतने मौन है कि क्या बताऊं मैं आपको। उनको तो कुछ भी दे दो, अब आप, आप मैं बोल रहा हूँ अगर दो रुपये किलो भी प्याज लोगे तो दे देंगे वो, हंसी हंसी खुशी दे देंगे, वो भूल जाएंगे अरे हाँ ठीक है यार फिर कमाएंगे। क्या यार क्या है ये, एक सरकारी कर्मचारी को एक झापड़ तो मार के देखो आप। मेरे जितने भी सरकारी कर्मचारी भाई है, आपके खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ मैं, अन्यथा ना ले मेरी बात को आप, लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जितने भी कर्मचारी हैं, चाहे वो किसी भी विभाग के हो, एक कॉलर पकड़ लेना उनकी और फिर देखना नतीजा क्या होता है। दूसरे दिन जिस विभाग के कर्मचारी है उस पूरे के पूरे विभाग का, पूरे जिले का, पूरे भारत के विभाग बंद होंगे चौबीस घंटे के अंदर अंदर। कितनी जल्दी पता चलता है ना, लेकिन किसानों को पता क्यों नहीं चलता? किसानों के समूह नहीं है ना, जिले का समूह है किसानों का, भारतीय किसान संघ और कांग्रेस किसान संघ, लेकिन वो दोनों भी बैठे हुए हैं चुपचाप, उनकी मगन मस्ती में धुंधे पद वद लेके बैठे हुए हैं, क्या करना है उनको। तो किसान भाइयों, क्षमा चाहूँगा, माफ़ी चाहूँगा, और मेरे अगर मैंने किसी को अशब्द कहा हो तो उसके लिए भी माफ़ी चाहूँगा, लेकिन नेताओं से माफ़ी नहीं मांगूंगा, ठीक है। बाकी मेरे जितने भी कर्मचारी भाई हैं जो सेवा करते हैं देश की, दिन रात मेहनत करते हैं, सुबह दस से छः के बीच में मेहनत करते हैं वो भी बेचारे, तो उनसे माफ़ी चाहूँगा अगर कुछ गलत बोला हो मैंने तो, क्योंकि वो उनसे मेरा <laughs> बहुत काम चलता रहता है। जो कर्मचारी रहते हैं उनसे मेरा बहुत लेन देन, मतलब बहुत काम चलता है उनसे। बहुत अच्छे लोग भी हैं, बहुत ख़राब लोग भी हैं। ख़राब के पास मत जाओ, अच्छे को पकड़ लो, बस बात इतनी सी है। तो किसान भाइयों, चलते हैं हम सबसे पहले शाजापुर मंडी की तरफ रुख कर लेते हैं। प्याज की अगर आवक की बात करें हम आज की, तो चौदह से पंद्रह हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है। लहसुन की चार हज़ार कट्टे, आलू की पंद्रह सौ कट्टे। बात करते हैं इन तीनों जिनसों के आज के भाव की, तो आलू का जो रेट निकल कर आया है वो है तेरह सौ रुपये, साढ़े तेरह सौ रुपये। बेस्ट क्वालिटी का ज्योति और हमारा सोना चिप्स का रेट है ये। वहीं हमारा जो लहसुन है गार्लिक, उसका रेट निकल कर आया दस रुपये प्रति कट्टे से लगाकर इकतीस सौ बत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक गार्लिक बिका है लहसुन। बात करते हैं प्याज की। प्याज का रेट शाजापुर मंडी में बहुत शानदार चल रहा है अभी भी। फिर आप बोलोगे कि मैं शानदार क्यों बोल रहा हूँ, यार इंदौर की तुलना में शानदार चल रहा है। किसकी तुलना में बता रहा हूँ मैं आपको भाव, मंडी मंडी की अगर तुलना करूँ तो शानदार है। अगर मैं किसान की बात करूँ तो मुझे अट्ठारह रुपये तो चाहिए मेरी मेहनत के, जो मैंने मेहनत की अट्ठारह रुपये खर्च हो गया मुझे प्रति केजी पे। कितना हो गया है, एक किलो प्याज पे अट्ठारह रुपये का खर्च मैंने खेत में लगा दिया है, उसको खेत से बाहर निकालते टाइम तक पूरा अगर मैं बजट जोड़ूं तो एक किलो प्याज मेरे को अट्ठारह रुपये में पड़ रहा है। अब उस पर मेरे को अट्ठारह रुपये और चाहिए, मिनिमम अट्ठारह रुपये और चाहिए। अट्ठारह नहीं दे सकते हो ना, कोई दिक्कत नहीं, बारह रुपये तो दे दो, तीस का तो भाव कर दो कम से कम सरकार। केंद्रीय मंत्री जी तीस का तो भाव करो, मोदी जी, पीयूष गोयल जी, सभी से रिक्वेस्ट है, निवेदन है, किसानों की सुध ले लो आप, ठीक है। किसान मित्रों, प्याज का जो रेट है शाजापुर मंडी का, मेरा बोलने का सीधा सट मतलब ये था कि इंदौर मंडी से शाजापुर मंडी अभी टॉप पे चल रही प्याज में, और लहसुन और आलू में डीम रहती है शाजापुर मंडी। उस इन दोनों में आलू में और हमारी इंदौर मंडी ठीक रहती है। प्याज और लहसुन इन दोनों में तो इंदौर मंडी बिल्कुल जीरो है अभी की तारीख में देखा जाए तो। खुला बोल रहा हूँ मैं तो, व्यापारी सुने सुने कोई दिक्कत नहीं, मेरे को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब इतना सा है कि ये कंपैरिजन मैंने सिर्फ दोनों मंडियों का किया था, अच्छे बुरे में नहीं किया था कि टॉप चल रहा है ऐसा नहीं है। टॉप तो मुझे चालीस से ऊपर जाएगा तो मुझे अच्छा लगेगा, हाँ भाव अब मिला है प्याज का। तो प्याज का आज का जो रेट है वो नासिक का रेट है साढ़े आठ सौ रुपये, वहीं नेफेड प्याज का शाजापुर मंडी का रेट है एक हज़ार पचास रुपये, जो बेस्ट क्वालिटी का प्याज है उसका। चलते हैं इंदौर के चौतरा मंडी की तरफ, देख लेते हैं तीनों जिनसों की आवक। आवक प्याज की आवक की अगर बात करूँ तो बावन हज़ार कट्टे, लहसुन की अगर आवक की बात करूँ तो सैंतीस हज़ार कट्टे, आलू की अगर आवक की बात करूँ तो छब्बीस साढ़े छब्बीस हज़ार कट्टे। तीनों जिनसों के आज के अगर भाव की बात करूँ तो लहसुन में नरमी आज आज फिर देखने को मिली है। अच्छी क्वालिटी का अगर लहसुन है देसी, अट्ठाईस सौ तीन हज़ार रुपये तक बिकी है, दस रुपये प्रति कट्टे से लगाकर। वहीं हमारी जो ओ टी जी टू वगैरह है तो तीन हज़ार रुपये से लगाकर पैंतालीस सौ रुपये तक बिकी है। वहीं अगर बात करें हम प्याज की, नासिक प्याज जो है वो साढ़े सात सौ आठ सौ रुपये तक बिक रहा है मध्य प्रदेश का, और महाराष्ट्र साइड का जो प्याज आता है वो साढ़े आठ सौ रुपये बिक रहा है। वहीं मध्य प्रदेश का जो नेफिट प्याज है वो बिक रहा है नौ सौ रुपये। वहीं महाराष्ट्र नासिक साइड का जो प्याज आता है वो साढ़े नौ सौ रुपये, नौ सौ अस्सी रुपये तक गया लास्ट, यानी कि शाजापुर मंडी से सौ रुपये कम। ठीक है, आलू की अगर बात करें तो गुल्ला बिक रहा है दो रुपये से लगा के सात रुपये, पुखरा जो सुपर सिक्स बिक रहा है चार रुपये से लगा के साढ़े आठ रुपये, नौ रुपये तक टच हुआ है। वहीं L R A T L बिक रहा है आठ रुपये से लगा के तेरह रुपये। वहीं ज्योति बिक रहा है दस रुपये से लगा के चौदह रुपये। वहीं सोना चिप्स बिक रहा है दस रुपये से लगा के साढ़े पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये तक। तो ये तो थी किसान मित्रों जानकारी इंदौर की चौतरा मंडी की और शाजापुर मंडी की। और कुछ जानकारी अगर छूट गई हो तो उसको कल अवेलेबल करवा देंगे। अभी हम आप अभी तो ये वीडियो लंबा हो गया है, मुझे जानकारी इसमें और भी कुछ देना थी, लेकिन मैं वो आ, कोशिश करूंगा कल सुबह देने की, और कल सुबह साढ़े आठ बजे वीडियो बनाने की भी कोशिश करूंगा। मेरे किसान भाइयों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए, और अगर कोई सुपर थैंक्स बोलना चाहता है तो उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा मुझे forty rupees, hundred rupees, two hundred rupees और एक हज़ार रुपये। जो किसान जैसा अफोर्ड कर सकता है उस हिसाब से आप सुपर थैंक्स कर सकते हैं। और जिन भाइयों ने मुझे सुपर थैंक्स दो किसान भाइयों ने किया है उन दोनों को दिल से धन्यवाद देता हूँ, दिल से थैंक यू सो मच मेरे दोनों किसान भाइयों को और मेरी फैमिली को। और जितने भी मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं उन सभी दस हज़ार सदस्यों को और दस हज़ार फैमिली को भी मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ। सभी किसान मित्रों का धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत। वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।